आगे देखो ध्यान से क्या कहता है चेंज इंटू पर्सेंटेज इसको हमें पर्तिसत में बदलना है तो कैसे बदलोगे बहुत ही ध्यान से देखो प्यार से देखो क्या कहता है इसको पर्सेंटेज में चेंज इंग कैसे करोगे जैसे अभी तक आप सीखते आये हो कुछ वै करना है हां मतलब जो कि पहले नहीं लगा है तो उसके लिए हम हमेशा क्या करेंगे हंड्रेट से मल्टीफल कर देंगे सो का गुड़ा कर देंगे यही को याद रखना बाकि सब बूल जाना सो से गुड़ा कर दो बस जैसे पांच को अगर आपको परतिसत में बदलना है तो आ इसका उतर आ जाएगा पांच सो परतिसत बिल्कुल घबराना नहीं यह पांच सो परतिसत कहां से आ गया अब तक तो मैंने सो परतिसत तक ही सुना था लेकिन यह सो के उपर कहे जा रहा है देखो मैं इसमें सबसे बड़ी बात आपको बता दूँ पांच का मतलब है इनने आती हैं जो इंप्राफर होती हैं या फिर इन्हें आप मिस्र फ्रेक्शन भी बोल सकते हो क्योंकि भाग करोगे तो मिस्र फ्रेक्शन के रूप में आएगा तो इनका परसेंटेज हमेशा सो से जादा होगा इस बात को याद रखना इनका जो उत्तर आएगा क्या जैसे इसी में एक और भी आपको क्लियर करें देता हूं जब लगा हूं तो देख लो जैसे मैंने लिखा वाना पांटू वाना पांटू है इसको परसेंटेज में बदलना है दिसी जा प्राफर फ्रेक्शन ये उचीत भिन है आप कुछ लोगों के दिमाग में बत्ती जल होता है हर बड़ा होता है मतलब खोपड़ी छोटी होती है और एक परकार से ऐसे मानलो थोड़ा आडबड़ लगेगा सुनने में रहने दो नहीं बोलूंगा यानि ये इतना ही समझे लो आप साधारन तरीके से उपर वाली गिंती छोटी हो नीचे वाली बड़ी हो तो उत्तर आएगा 50% मैंने अभी अभी बताया था जब हम किसी भी अनुचीत भिन्न को परतिस्यत में बदलेंगे तो हमेशा उसका उत्तर सो परतिस्यत से जादा आएगा बस अगला बढ़ते हैं ये भी एक उचीत भिन्न है क्या है ये व्रॉफ और फ्रेक्शन है इसको अग से कार्ट तो पांच दूना दस बीशती है ये साथ मतलब साथ परतिस्यत आएगा है ना कितना हाफान मज़ेदार तो फिर काहे को देर इन सब को फटा फट करके बता दो जल्दी से कुछ लोगों के दिमाग में ये भी चल रहा होगा कि ये कौन सी बिन्ना है ये भी तो परतिस्यत में बदलना कैसे बदलते हैं अगली कलास में हम देखेंगे परतिस्यत अगर लगा है तो कैसे हटाते हैं देखो ये क्या है परतिस्यत से भिन्न में बदलना है अब ये आलाग है थोड़ा सा इसको हम देखेंगे अगली कलास में अगली कलास जरूर देखना बिल्कुल नहीं छोड़ना ठीक